तो नमस्कार साथियों, आप सभी का इस क्लास में स्वागत है। ये समाजशास्त्रीय सिद्धांत पे हमारी दूसरी क्लास है। कल हमने देखा कि समाजशास्त्रीय सिद्धांत किसे कहते हैं, समाजशास्त्रीय सिद्धांत कितने प्रकार के होते हैं। अब हम एक एक करके समाजशास्त्रीय सिद्धांतों पे चर्चा करेंगे। लगभग 20-25 दिन हम ये केवल समाजशास्त्रीय सिद्धांतों को पढ़ेंगे और जो नए सामाजिक विचारक हैं और नए सामाजिक सिद्धांत हैं उनको भी जानने का प्रयास करेंगे। तो आज हम इस क्लास में prakaryavad, वैसे sanrachnatmak prakaryavad दोनों को एक साथ ही लिखते हैं, लेकिन दोनों में थोड़ा सा अंतर है, तो इसलिए आज हम इस क्लास में केवल prakaryavad पे फोकस करेंगे और मुख्य रूप से जो mailinovaski का prakaryavad है उस पे विशेष चर्चा करेंगे, क्योंकि prakaryavad है वो स्पेंसर से शुरू माना जाता है, फिर Durkheim, Parsons, Merton, Kingsley Davis, इन सब ने दिया है। लेकिन इन सब पे हम क्लास लगा चुके हैं। अब हमारी क्लास किन पे नहीं हुई है? हमारी क्लास mailinovaski पे नहीं हुई है, रेडक्लिफ ब्राउन पे नहीं हुई है पे, तो इन पे हम क्लासें लगाने वाले हैं। तो आज हम चर्चा कर लेते हैं प्रकार्यवादी सिद्धांत पे। prakaryavad जो शब्द है उसकी उत्पत्ति 19वीं शताब्दी में स्पेंसर के द्वारा की गई थी। देखो, इससे पहले, स्पेंसर से पहले ऑगस्ट काम्टे ने prakaryavad, जो अप्रत्यक्ष रूप से प्रकार्यवादी चीजें दी, लेकिन उन्होंने prakaryavad शब्द का प्रयोग नहीं किया था। prakaryavad का सर्वप्रथम प्रयोग है वो हर्बर्ट स्पेंसर द्वारा किया गया था। और इन्होंने समाज और सांव्य, समाज एवं समा, सांव्य, सांव्य मतलब शरीर, जैविक, एक जीव और समाज के अंदर कई तुलनाएं देखी थी, इसलिए उनको सिद्धांत को कहते हैं कि वो प्रकार्यवादी कम था और उद्विकासीय ज्यादा था। स्पेंसर ने पहली बार किसका प्रयोग किया था? prakaryavad का प्रयोग किया था, लेकिन उन्होंने जीव के साथ समाज की तुलना की थी, इसलिए उनके सिद्धांत को क्या कहते हैं? उनके सिद्धांत को उद्विकासीय सिद्धांत ज्यादा माना जाता है, प्रकार्यवादी कम माना जाता है। गुड इवनिंग सभी को। तो prakaryavad को व्यवस्थित और वैज्ञानिक जो रूप दिया था, prakaryavad को व्यवस्थित एवं वैज्ञानिक रूप देने का जो कार्य किया था वो किया था इमाइल दुर्खिम ने। किन्होंने किया था? इमाइल दुर्खिम ने। और वैसे भी Samajshastra को भी एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण जो दिया था वो इमाइल दुर्खिम ने ही दिया था। उससे पहले काम्टे ने शुरुआत जरूर की थी। तो यहां देखो प्रश्न किस प्रकार से आ सकते हैं। प्रश्न आ सकता है कि कौन कौन प्रकार्यवादी सिद्धांत से संबंधित है, तो ये सारे के सारे प्रकार्यवादी सिद्धांत से संबंधित है। किसने सर्वप्रथम शब्द का प्रयोग किया? स्पेंसर ने किया। वैज्ञानिक रूप किसने दिया इसको, व्यवस्थित किसने किया? इमाइल दुर्खिम ने किया। इमाइल दुर्खिम ने अठारह सौ तिरानवे में अपनी पुस्तक the division of labour in society, the division of labour in society में पहली बार prakaryavad को स्थापित किया था। इससे पहले स्पेंसर कर चुके थे, लेकिन इमाइल दुर्खिम की बात कर रहा हूं, ये इनकी पहली पुस्तक थी, इन्होंने इस पुस्तक में prakaryavad को स्थापित किया था। क्योंकि prakaryavad किसकी बात करता है? सामूहिकता की बात करता है। prakaryavad यानी व्यवस्था को बनाए रखना। और दुर्खिम ने भी क्या कहा कि व्यवस्था है वो बनी रहनी चाहिए। उन्होंने कहीं भी अव्यवस्था की बातें नहीं की, उन्होंने कहा सामूहिक प्रतिनिधित्व है, सामूहिकता की ही चर्चा की। हाँ, रिकॉर्डेड बाद में मिल जाएगा, लेकिन उन्हीं को मिलेगा जिनको ऐप कोई कोर्स ले रखा है, उनको ही ये रिकॉर्डेड मिलेगा, उनके अलावा नहीं मिलेगा। लाइव सबके लिए है। तो पहली बार इस पुस्तक में दिया, बाद में उन्होंने सभी पुस्तकों में इसका जिक्र जरूर किया, लेकिन पहली बार इन्होंने जिक्र किया था the division of labour in society में। आगे है भी पार्सन्स और मर्टन ने Samajshastra के अंदर प्रकार्यवादी सिद्धांत को क्या कहा था? प्रकार्यवादी सिद्धांत को परिष्कृत किया था। क्या किया था? परिष्कृत किया था। और पार्सन्स ने तो इसको चरम पे पहुंचा दिया था। prakaryavad को चरम पे पहुंचाने का कार्य किसने किया? पार्सन्स ने किया था। मर्टन ने थोड़ा सा संशोधन किया कि रुको भाई, थोड़ा सा रुक जाओ आप, इतना ज्यादा भी prakaryavad नहीं है, इसमें भी कुछ चीजें हैं जो हमें इस पे ऐड करने की करना पड़ेगा। उन्होंने दुष्कार्य की बात भी की थी मर्टन ने। तो बाद में जो व्यवस्थित तरीके से दुर्खिम ने prakaryavad शुरू किया था, उसे मानव शास्त्र में, उसे मानव शास्त्र में, सामाजिक मानव शास्त्र में आगे बढ़ाने का जो कार्य किया था वो किसने किया था? वो मेलिनोवास्की और रेडफील्ड ब्राउन ने किया। किन्होंने किया? मेलिनोवास्की एवं रेडफील्ड ब्राउन ने किया। भारत में M N Srinivas, S C Dubey, Mackie Marriott, Irawati Karve ने भी जो अध्ययन है उनमें, उनमें क्या किया? प्रकार्यवादी दृष्टिकोण को, संरचनात्मक प्रकार्यवाद को अपनाया है। और किंग्सले डेविस ने, किंग्सले डेविस ने सामाजिक स्तरीकरण का, डेविस एवं मूर ने सामाजिक स्तरीकरण का प्रकार्यात्मक सिद्धांत दिया था। तो ये किंग्सले डेविस कहते हैं कि Samajshastra में जो कुछ भी साहित्य है, जो कुछ लिखा गया है, तो उसमें तीन चौथाई prakaryavad है। क्या है? पिचहत्तर प्रतिशत prakaryavad है। तो ये समझ में आ गया होगा। यहां से प्रश्न ये बन सकते हैं किसने शुरू किया, किसने इसे व्यवस्थित रूप दिया, मानव शास्त्र में किसने प्रारंभ किया, भारत के अंदर संरचनात्मक प्रकार्यवादी कौन कौन से हैं। इतने सारे थिंकर्स जो नाम लिए हैं ये प्रकार्यवादी थिंकर्स माने जाते हैं।
अब आती है कि prakaryavad और सांव्य में क्या संबंध है। तो prakaryavad और सांव्य में क्या संबंध है? तो सांव्य के रूप में इसको सर्वप्रथम जो किया था वो किसने कहा था? स्पेंसर ने इसके साथ गहरी तुलना की थी समाज की सांव्य के साथ, समाज की शरीर के भांति। तो उन्होंने कहा कि ये एक सिद्धांत है वो सादृश्य है। किसके सादृश्य है? सांवय सादृश्यता पर आधारित है। इसका मानना है कि समाज एक संगठित एवं आत्मरक्षित या संतुलित व्यवस्था है। प्रकार्यवादी दृष्टिकोण है वो क्या मान के चलता है? वो मान के चलता है कि समाज एक संतुलित व्यवस्था है। क्या है? समाज एक संतुलित व्यवस्था, इसमें कुछ भी विघ्न उत्पन्न नहीं होता है। यानी ये क्या मान के चलते हैं? समाज को एक व्यवस्था मान के चलते हैं। और मेरा प्रश्न यहां आता है कि सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत किसने दिया था? सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत किसने दिया था? जितने नाम लिए हैं उनमें से सामाजिक व्यवस्था से गहरे से कौन जुड़ा हुआ है? वैसे तो सबने सामाजिक व्यवस्था की बात की है। सोशल सिस्टम इनकी पुस्तक है? पार्सन्स की पुस्तक है। तो सामाजिक व्यवस्था है और ये एक संतुलित व्यवस्था है, पार्सन्स ने ऐसा मान कहा था। इसका एक भाग है वो दूसरे भाग से जुड़ा हुआ है, यानी prakaryavad क्या कहता है कि एक भाग है वो दूसरे भाग से जुड़ा हुआ है, दूसरे भाग से जुड़ा हुआ है। और ये कहते हैं कि समाज के जीवित रहने की, समाज के जीवित रहने के लिए कुछ आवश्यकताएं होती है। जैसे कि एक जीव, जीव के, एक मनुष्य के या कोई और प्राणी है, उसके जीवित रहने के लिए आवश्यकताएं होती है। उसी प्रकार से समाज के जीवित रहने के लिए भी कुछ आवश्यकताएं होती है। इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो विभिन्न अंग हैं, विभिन्न प्रक्रियाएं हैं, वो सामंजस्य बनाए रखती है। वो क्या करती है? सामंजस्य बनाए रखती है। इसलिए कहा गया है कि समाज का कोई भी अंग है, सभी अंग है या इकाई है, वो कोई ना कोई प्रकार्य अवश्य करते हैं। क्या करते हैं? कोई ना कोई प्रकार्य अवश्य करते हैं। तो ये समाज और संवय का जो अंतर है या जो समानता है वो सर्वप्रथम स्पेंसर ने बताई थी। और स्पेंसर ने इसमें लगभग आठ समानताएं बताई थी। कितनी समानताएं बताई थी? आठ प्रकार की समानताएं बताई थी समाज और सांव्य के अंदर। फिर क्या हुआ, इन्होंने ब्रह्मांड के तीन खंड बताए थे, अकार्बनिक और कार्बनिक, जैविक और अजैविक। अजैविक में प्राकृतिक चीजें आ जाती है, जैविक में मनुष्य या पशु आ जाते हैं। और फिर उन्होंने एक बात कही थी कि सांवई, क्या कहा था? अधिसांवई। अधिसांवई का मतलब है कि जीवन से भी ऊपर, यानी मनुष्य है वो अन्य प्राणियों से ऊपर है, समाज उससे ऊपर है। तो ये इन्होंने बताई थी। और इन तीनों के बीच में ही पारस्परिक संबंध है, तीनों में कहीं किसी प्रकार की कोई भिन्नता नहीं है।
तो जैसे कि समाज और समाज और जो साम्य है उसमें क्या समानता है, किस प्रकार से prakaryavad को हम साम्य के हिसाब से समझ सकते हैं। तो जो मानव की स्ट्रक्चर है तो इसके भी बहुत सारे अंग होते हैं, जैसे पैर है, हाथ है, सिर है, धड़ है, पाचन तंत्र है, कोशिका है। तो ये सब एक शरीर के अंग हैं। इसी प्रकार से अब ये अंग क्या करते हैं, प्रत्येक अंग अलग अलग कार्य करता है। हाथ अलग कार्य करते हैं, आंखें अलग कार्य करती है, पैर अलग कार्य करते हैं, सब अलग अलग कार्य करते हैं। लेकिन फिर भी अब इसलिए क्या आता है, संरचनात्मक prakaryavad. क्या कहा जाता है? संरचनात्मक prakaryavad. prakaryavad के साथ एक शब्द जरूर लिखा है, संरचनात्मक prakaryavad. तो ये बॉडी की एक स्ट्रक्चर है। पशुओं की स्ट्रक्चर कुछ अलग होती है और मनुष्य की स्ट्रक्चर कुछ अलग है, इसीलिए वो संस्कृति को देख सका। लेस्ले वाइट नाम क्या था उनका, उन्होंने पांच प्रकार की, what is, अभी नाम नहीं आ रहा मुझे, उसमें उन्होंने पांच प्रकार की विशेषताएं बताई थी। मानो कि संरचना के अंदर ऐसी पांच विशेषताएं हैं कि वो सीधा खड़ा हो सकता है, पैर हाथों को घुमा सकता है, बुद्धि का प्रयोग कर सकता है, आंखें उसकी तीक्ष्ण है, और तो इस प्रकार की, तो ये मानव की स्ट्रक्चर है, इस वजह से वो संस्कृति का निर्माण कर सका। लेकिन अन्य प्राणियों में वो संरचना नहीं है, तो इसलिए कहा जाता है कि संरचनात्मक prakaryavad. तो ये सारे के सारे स्ट्रक्चर हैं, ये हमारी बॉडी की एक स्ट्रक्चर है। अब ये क्या है कि सारे के सारे एक साथ कार्य करते हैं। क्या है, सबका अलग अलग कार्य है, ऐसा नहीं है कि कोई एक अंग कार्य नहीं करेगा। मान लेते हैं कि अगर जीभ कह दे, सॉरी और अंग कह दे, हमारे हाथ पैर और पाचन तंत्र हमारा बोल दे कि देखो जी खाने का, कई बार ऐसा होता भी है कि जब खाना टेस्टी बना होता है, खाना टेस्टी बनता है तो हम कहते हैं ना पेट तो भर गया है लेकिन मुंह को अभी और चाहिए, यानी जीभा को तो क्या चाहिए, चाहता है कि वो और खाए, उसको खाने में स्वाद आ रहा है, लेकिन बाकी को बाद में क्या होता है उसको पचाना बड़ा मुश्किल काम हो जाता है। तो जीभ, सभी अंग कहते हैं कि भोजन का स्वाद है वो तो जीभ लेती है, लेकिन कार्य सबको करना पड़ता है। अगर सारे के सारे मना कर दे तो कि हम तो पचाने का कार्य नहीं करेंगे, कोई कह देगा हम खाने का कार्य नहीं करेंगे, तो फिर क्या होगा, तो ये सिस्टम नहीं चल पाएगा। लेकिन सारे के सारे अंग कार्य करते हैं, तो ये क्या है, prakaryavad है। तो ये स्ट्रक्चर हो गई, और स्ट्रक्चर के संरचना के जितनी भी अंग है वो कोई ना कोई योगदान देते हैं। उसी प्रकार से समाज के अंदर परिवार है, विवाह है, यानी संस्थाएं आ गई, नातेदारी व्यवस्था आ गई, धार्मिक संस्थाएं आ गई, व्यक्ति आ गया, यानी ये जो एजेंसियां, संस्थाएं, संगठन है, वो सब एकजुट होकर योगदान देते हैं। तो ये तो संरचना के अंग है, और ये सब कोई ना कोई योगदान देता है। परिवार अलग प्रकार का योगदान देता है, ये विवाह है वो अलग प्रकार का योगदान देता है। नमस्कार जी।
और नातेदारी है वो अलग प्रकार के, सबके अलग अलग कार्य हैं और सब मिलकर कार्य करते हैं। अगर विवाह नामक संस्था भी कार्य करना बंद कर दे तो समाज का चलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो यही prakaryavad है, यही संरचनात्मक prakaryavad है। आगे है अर्थ एवं परिभाषा, प्रकार्य किसे कहते हैं? प्रकार्य देखो Samajshastra के अंदर परिस्थिति, जैसे एक स्थिति शब्द होता है, स्थिति, इसके आगे हम क्या लगाते हैं? परिस्थिति लगा देते हैं। इसी प्रकार से ये क्या है? है तो ये कार्य ही, क्या है ये? सॉरी, है तो ये कार्य ही है, लेकिन इसके आगे क्या लगा दिया गया है? इसके साथ में प्रकार्य लगा दिया गया है। तो प्रकार्य का अर्थ क्या होता है? कार्य ही होता है। कार्य का मतलब जानते होंगे आप कि कार्य करना। तो ये एक विशेष शब्दावली देने के लिए क्या कर देते हैं, पर लगा देते हैं। Good evening. तो कार्य से, हाँ कार्य से ही प्रकार्य बना है। अब प्रकार्य क्या है, किसे कहते हैं? तो मर्टन ने प्रकार्य की परिभाषा देते हुए लिखा है कि वे अवलोकनीय यानी देखने लायक, जिनका हम अवलोकन कर सकें, या दृष्टिगोचर, दृष्टिगोचर यानी जो दिखाई देते हैं, तो प्रकार्य वे अवलोकनीय दृष्टिगोचर परिणाम है। क्या है? परिणाम है। अगर हम सही अर्थ देखें, प्रश्न में आ जाए कि प्रकार्य का अर्थ बताइए, तो उसका एक अर्थ होगा परिणाम, रिजल्ट क्या है। तो वे अवलोकनीय दृष्टिगोचर परिणाम जो व्यवस्था में अनुकूलन लाते हैं प्रकार्य कहलाते हैं। यानी ऐसे परिणाम जो व्यवस्था में, जो सामाजिक व्यवस्था में अनुकूलन लाते हैं, उनमें कोई ना कोई योगदान देते हैं, तो उनको क्या कहते हैं? उनको प्रकार्य कहते हैं। ये परिभाषा मर्टन ने दी है और ये बहुत बार परीक्षा में पूछी जा चुकी है। पीडीएफ है वो मिलेगी, पीडीएफ जो पेड कोर्सेज हैं उन सब में पीडीएफ मिलेगी, फ्री में वाले चीजें नहीं है। फ्री में केवल ये लाइव क्लास है, उसके बाद ये भी नहीं होगी। तो क्या कहा रॉबर्ट के मर्टन ने? क्या कहा कि प्रकार्य अवलोकनीय दृष्टिगोचर परिणाम है जो व्यवस्था में अनुकूलन बनाते हैं। जो अनुकूलन नहीं बनाते हैं उनको क्या कहते हैं? उनको कहते हैं दुष्कार्य। क्या कहते हैं? दुष्कार्य। और जो ना अनुकूलन लाते हैं ना अनुकूलन को बिगाड़ते हैं उनको क्या कहते हैं? उनको कहा है अकार्य। क्या कहा है? अकार्य कहा है। ठीक है, तो ये तीन चीजें बताई थी मर्टन के, मर्टन ने। आगे है, इसको व्यवस्थित रूप में भी जाना जाता है मर्टन के prakaryavad को, और इन्होंने काफी कुछ prakaryavad में सुधार किया। क्या किया? काफी कुछ सुधार किया था।
लगभग डेली होगी, डेली तो नहीं होती है लेकिन लगभग डेली होगी। मर्टन ने प्रकार्य के पांच अर्थ बताए थे। कितने अर्थ बताए? मर्टन ने प्रकार्य के पांच अर्थ बताए हैं। कितने अर्थ बताए हैं? पांच अर्थ। कौन कौन से? एक तो बताया है त्योहार। प्रकार्य को अंग्रेजी में क्या लिखते हैं? फंक्शन लिखते हैं। क्या लिखते हैं? फंक्शन। फंक्शन से हम समझ सकते हैं, फंक्शन का मतलब क्या होता है? कोई प्रोग्राम, कोई कार्यक्रम होना, कोई बार त्योहार इनवाइटेड करते हैं तो पूछ लेते हैं भी आपके यहाँ क्या फंक्शन है। यूजीसी नेट के लिए, हाँ यूजीसी नेट सबके लिए ये सब में पूछी जाती है, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसमें ये सिद्धांत ना पूछे जाए। तो फंक्शन है, उसका एक अर्थ होता है प्रकार, त्योहार। क्या होता है? त्योहार होता है। एक अर्थ होता है व्यवसाय या श्रम विभाजन। व्यवसाय का मतलब होता है किसी काम को बांटते हैं। एक कोई व्यवसाय है, जैसे कि खेती का मान लेते हैं, खेती का कोई व्यवसाय है तो उसमें अलग अलग लोग अलग अलग कार्य करते हैं। इसका मतलब होता है कि अलग अलग लोग अलग अलग फंक्शन कर रहे हैं। किसी का काम कुछ होता है, किसी का काम कुछ होता है। किसी जैसे कोई ऑफिस होता है, ऑफिस के अंदर प्रत्येक अलग अलग क्लर्क बैठे होते हैं तो उन सब के अलग अलग फंक्शन होते हैं, अलग अलग कार्य होते हैं। तो दूसरा अर्थ इस व्यवसाय में जो प्रकार्य का उपयोग होता है उसके लिए किया जाता है। तीसरा है क्रियाकलाप। क्रियाकलाप ये एक राजनीतिक शब्द है, जैसे कि पूछ लेते हैं ना राष्ट्रपति के कार्य बताइए, तो ये राजनीतिक पद के लिए उपयोग होता है। एक है पारस्परिक निर्भरता। एक क्या है? पारस्परिक निर्भरता के लिए भी प्रकार्य शब्द का प्रयोग है वो किया जाता है। जैसे मैंने अभी ऑफिस का जिक्र किया या कुछ भी हो सकता है, जैसे बॉडी का भी हम मान सकते हैं कि हाथ का क्या प्रकार है, तो ये आपस में निर्भर है सारे के सारे प्रकार है, तो इसके लिए भी उपयोग होता है। और एक है समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण। तो समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से प्रकार्य वह है, वह गतिविधि है जो व्यवस्था को बनाए रखने में योगदान देते हैं। तो ये प्रकार्य का अर्थ हो गया। अब है प्रकार्य की आलोचना, prakaryavad की आलोचना। देखो आलोचना भी की जाती है। इसकी आलोचना में पहली बार यह कहा जाता है कि ये यथास्थिति को बनाए रखना चाहता है। ये कहता है कि सब कुछ सही चल रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ अच्छा चल रहा है। जैसे अभी जीभ खाना स्वाद के लिए खाना खा रही है, पाचन तंत्र को परेशान होना पड़ता है, लेकिन फिर भी ये क्या कहता है कि नहीं बॉडी अच्छी चल रही है। तो अब कोई एक अंग है वो लाभ ले रहा है और दूसरा अंग परेशान होता है। इसी प्रकार से जब हम भारत में सामाजिक प्रकार्य की बात करते हैं तो जैसे कि जो मजदूर है या जो दलित जातियों से आते हैं ज़्यादातर उनमें हम देखते हैं जैसे कि सिपाही कर्मचारी है, वो बहुत ही दयनीय जीवन जीते हैं, और जो उच्च वर्ग है वो कुछ ना करते हुए भी एक आनंद का जीवन जीता है। लेकिन prakaryavad क्या कहेगा कि जी बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, वो इसके लायक है, वो इसके लायक है। यानी ये क्या है, यथास्थिति को बनाए रखने का पक्षधर है। ये पूंजीवाद का समर्थन करने वाली विचारधारा मानी जाती है। ये ऐतिहासिक व्याख्या नहीं करती है, ये केवल वर्तमान की व्याख्या करती है, इसके पीछे इतिहास क्या रहा है इसका अध्ययन है वो नहीं करती है। ये समाज को एक संतुलनकारी व्यवस्था मानती है, यानी सब कुछ संतुलन है, कोई दिक्कत नहीं है, अगर कोई मर रहा है तो मर रहा है, वो कहते हैं कि नहीं ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। prakaryavad. और गुल्डनर ने अपनी पुस्तक the coming crisis of western sociology के अंदर prakaryavad को एक धोखाधड़ी कहा है कि prakaryavad कुछ नहीं है, जो दलित लोग हैं, जो दबे हुए लोग हैं, जो परेशान लोग हैं, जो निम्न तबके के लोग हैं, जो वंचित लोग हैं, उनके साथ एक धोखाधड़ी है। तो ये prakaryavad की आलोचना की जाती है। अब हम prakaryavad के अलग-अलग प्रकार हैं, इन पे चर्चा कर लेते हैं। prakaryavad के अलग-अलग प्रकार हैं। एमपी सेट की, नेट की, सबकी प्रिपरेशन हो रही है इस ऐप पे, जहां पे है सबकी प्रिपरेशन चल रही है, सबके अलग-अलग बने हुए हैं कोर्स। तो अगर आपको केवल वीडियोज ही चाहिए तो लगभग यूट्यूब पे या यहाँ पे फ्री ट्रायल क्लास में हो जाएंगे, और अगर कुछ आपको एक्स्ट्रा चाहिए तो फिर इसके लिए आपको थोड़ा सा पे है वो करना पड़ेगा, आपको पेड कोर्स लेना पड़ेगा। तो ये अलग-अलग prakaryavad की धाराएं हैं। साम्य प्रत्यक्षवाद तो ऑगस्ट काम्टे है तो एक प्रकार से प्रकार्यवादी, लेकिन इसको क्या देते हैं, साम्य प्रत्यक्षवाद। क्या कहते हैं, साम्य प्रत्यक्षवाद। प्रकार्यात्मक एकता रेडफील्ड ब्राउन, सार्वभौमिक prakaryavad मेलिनोवास्की, प्रकार्यात्मक विकल्प या समकक्ष मर्टन। ये देखो इन पे मर्टन पे, पार्सन्स पे क्लासें, ऑगस्ट काम्टे पे क्लासें हो चुकी है। अभी mailinovaski, Radcliffe Brown, Lewis Coser, Alexander इन पे बचती है, तो आगामी दिनों में हम इन पे भी क्लास लगाएंगे। अब प्रकार्यात्मक एकता की बात होती है कि प्रकार्यात्मक एकता यानी सब शरीर में सब एकता बनी रहती है तभी कार्य होता है। सार्वभौमिक prakaryavad है वो मेलिनोवास्की ने दिया था, इसकी चर्चा हम अभी करेंगे जस्ट ही। प्रकार्यात्मक विकल्प है वो मर्टन की अवधारणा, वो कहता है कि इसमें भी हम अभी आगे ही चर्चा करेंगे। प्रकार्यात्मक पूर्व आवश्यकताएं, पार्सन्स की अवधारणा, इन्होंने चार प्रकार की प्रकार्यात्मक पूर्व आवश्यकताएं बताई थी। एगिल्स जो सिद्धांत दिया था, व्यक्तिवादी प्रकार्यवाद या शुद्ध प्रकार्यवाद, ये मेलोवंस्की की अवधारणा है। प्रकार्य की अपरिहार्यता, प्रकार्य की अपरिहार्यता ये भी मेलोवंस्की की अवधारणा है। संघर्ष प्रकार्यवाद ये लेविस कोजर की अवधारणा है। नव प्रकार्यवाद ये अलेक्जेंडर की अवधारणा है। तो इनसे भी प्रश्न है वो पूछे जा सकते हैं। अब हम चर्चा करते हैं मेलोवंस्की की। मेलोवंस्की और रेडक्लिफ ब्राउन संरचनात्मक प्रकार्यवादी माने जाते हैं, लेकिन जो ब्राउन का जो है, रेडक्लिफ ब्राउन का जो झुकाव है वो थोड़ा सा संरचनावाद की तरफ ज्यादा है, लेकिन जो मेलोवंस्की है वो पूर्णतया यूं मान के चलें कि प्रत्यक्षवादी है, शुद्ध प्रत्यक्षवादी है, तो वो कौन है? मेलोवंस्की है। तो मेलोवंस्की के बारे में आज हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो इनका जन्म है वो पोलैंड में अठारह सौ चौरासी में हुआ था। बाद में ये ब्रिटिश में आ गए थे। देखो मेलोवंस्की को हम दो तीन कारणों से जानते हैं। एक तो इनके प्रकार्यवाद की वजह से, एक जो इनका कुल्ला सिद्धांत था, विनियम सिद्धांत था, वो हम विनियम जो सिद्धांत पढ़ेंगे तब उनमें चर्चा करेंगे। एक इनका जो जादू का थोड़ा सा चैप्टर आता है, वो जादू वाले टॉपिक में मैं करवा चुका हूं। तो ये फ्रेजर से, ये वैसे क्या थे, भौतिक शास्त्री थे। मेलोवंस्की क्या थे, भौतिक शास्त्री थे, फिजिक्सियन थे। भौतिक शास्त्र में इन्होंने पढ़ा था, लेकिन बाद में फ्रेजर की पुस्तक है the golden bough, the golden bough, तो इस कारण से ये मानव शास्त्र की ओर आकर्षित हुए। और इनका जो प्रकार्यवादी सिद्धांत है वो है इस पुस्तक में, the scientific theory of culture, the scientific theory of culture के अंदर है। ब्रिटिश उपनिवेश अधिकारी रहे हैं ये, और अधिकारी जैसे भारत के अंदर हर्बर्ट रिजले थे, तो वो ब्रिटिश अधिकारी के रूप में भारत में आए थे। इसी प्रकार से मेलोवंस्की है वो इन द्वीप द्वीप समूह में गए थे ब्रिटिश उपनिवेश अधिकारी बनकर। इन्होंने 1915 से 1918 के बीच में प्रशांत महासागर के मध्य में न्यू गिनी के उत्तर पश्चिम में स्थित है एक ट्रोबियांड द्वीप, क्या है, ट्रोंडिया द्वीप समूह, जिसे मलेशियन द्वीप समूह भी कहते हैं, पर मातृवंशीय मातृवंशीय जो निवासी है, यानी जो वहां पे आदिम लोग रहते थे वो क्या थे, मातृवंशीय थे, का सहभागी अवलोकन करते हुए, सहभागी अवलोकन यानी क्षेत्रीय कार्य किया और मानव शास्त्र के अंदर क्षेत्रीय कार्यक्रम कार्य प्रारंभ करने का जो क्या है नेहा जी आपका क्वेश्चन, अच्छा ठीक है, नाम बता रहे हैं। तो क्षेत्रीय कार्य का प्रारंभ करते हुए शुरुआत करने का श्रेय वो mailinovaski को जाता है। तो इन्होंने अपना ये प्रकार्यवादी सिद्धांत है वो यहाँ पर प्रस्तुत किया है और सांस्कृतिक सापेक्षवाद की अवधारणा है वो दी है। देखो सांस, सांस्कृतिक सापेक्षवाद की अवधारणा वैसे तो किसी शायद हर्षकोविट्स ने दी है शायद तक, लेकिन यहाँ पे इन्होंने सांस्कृतिक सापेक्षवाद का प्रयोग किया है और ये प्रथम मानव शास्त्री है। मानव शास्त्र के अंदर, सामाजिक मानव शास्त्र के अंदर जिन्होंने प्रकार्यवादी विचारधारा व्यवस्थित किया है। Samajshastra में किसने किया था व्यवस्थित? इमाइल दुर्खिम ने किया था। सामाजिक मानव शास्त्र में mailinovaski ने किया है। आगे है, मनुष्य केवल जैविक प्राणी नहीं है, इन्होंने कहा सामाजिक प्राणी है, और सामाजिक प्राणी होने के नाते इसकी आवश्यकताएं भी कुछ ज्यादा है। तो वो क्या है, ये है प्रकार्यवादी विश्लेषण को संस्कृति की पूर्णता के रूप में देखते हैं। क्या देखते हैं? संस्कृति की पूर्णता, यानी संस्कृति अपने आप में पूर्ण है, वो सभी आवश्यकताओं की पूर्ति करती है और इसके जो अंग हैं, संस्कृति के विभिन्न अंग हैं, वो क्या है, उनमें प्रकार्यात्मक एकीकरण पाया जाता है। क्या है? प्रकार्यात्मक एकीकरण पाया जाता है, यानी इनके विभिन्न अंगों के बीच में तालमेल हमेशा बना रहता है, हमेशा तालमेल बना रहता है। संस्कृति के जितने भी अंग हैं वो कोई ना कोई योगदान देते हैं और योगदान को ही हम क्या कहते हैं, प्रकार्य कहते हैं। और ये इस बात को भी स्वीकार नहीं करते कि सांस्कृतिक जीवाश्म होता है, सांस्कृतिक अवशेष होते हैं, यानी कुछ ऐसी चीजें होती है जिनका कोई योगदान नहीं होता है। तो ये कहते हैं कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता संस्कृति के अंदर जिसका कोई ना कोई योगदान ना हो। हो सकता है हम उसके योगदान की पहचान नहीं कर पाए। हाँ, पीडीएफ मिलेगा, सब जो पेड कोर्सेज हैं उनमें पीडीएफ मिलेगा। तो हम उनकी पहचान नहीं कर पाते हैं। तो इन्होंने तीन स्तर बताए थे व्यवस्था के, एक जैविक स्तर जो सब में भी होती है, लेकिन दो स्तर और हैं, संरचनात्मक प्रकार्यवाद और प्रतीकात्मक। संरचनात्मक प्रकार्यवाद, सॉरी, सामाजिक संरचनात्मक एवं प्रतीकात्मक, ये जो स्तर है ये केवल मानव समाज के अंदर होते हैं। इन्होंने तीन आवश्यकता के तीन स्तरों की पहचान की है। इनका जो आवश्यकताओं का संस्तरण है, इन्होंने सात प्रकार की आवश्यकताएं बताई थी। कितने प्रकार की आवश्यकताएं बताई थी? सात प्रकार की आवश्यकताएं बताई थी। इन सात प्रकार की आवश्यकताओं को इन्होंने तीन स्तरों में विभाजित किया है। कितने स्तरों में विभाजित किया है? तीन स्तरों में विभाजित किया है। प्राथमिक आवश्यकताएं, तो प्राथमिक आवश्यकताओं में इन्होंने भोजन, सेक्स और आश्रय यानी आवास को शामिल किया है। संस्थागत आवश्यकताओं में आर्थिक एवं कानूनी आवश्यकताओं को शामिल किया है। एकीकृत आवश्यकताओं में इन्होंने, यानी समाज को एकीकृत करने का कार्य कौन करता है? धर्म करता है। अब हम बात करते हैं, इनसे भी प्रश्न है वो पूछे जा सकते हैं कि प्रकार्यात्मक आवश्यकताओं का सिद्धांत या संस्तरण, या इसको बोलते हैं theory of need, theory of needs. अब देखो, प्रकार्यात्मक आवश्यकताओं की बात है वो दो लोग करते हैं। प्रकार्यात्मक आवश्यकताओं की बात है वो कौन लोग करते हैं? दो लोग करते हैं। एक करता है पार्सन्स करता है और एक mailinovaski कर रहे हैं। तो पार्सन्स है वो प्रकार्यात्मक पूर्व आवश्यकताओं की चर्चा कर रहे हैं और ये क्या दे रहे हैं, इनका जो सिद्धांत है वो आवश्यकताओं का संस्तरण है। क्या है? आवश्यकताओं का संस्तरण की ये बातें करते हैं। तो ये कहते हैं कि मनुष्य की मूल जैविक आवश्यकताएं हैं, मूल जैविक आवश्यकताएं हैं, वो संस्कृति के लिए आवश्यक दशाएं निर्धारित करती है। यानी जो जैविक आवश्यकताएं हैं वही संस्कृति के लिए आवश्यक दशाएं निर्धारित करती है। मनुष्य की, व्यक्ति की, व्यक्ति की जो मूल आवश्यकताएं हैं उनसे ही संस्कृति निर्मित होती है। इसलिए इनके prakaryavad को, क्योंकि ये व्यक्ति की आवश्यकताओं को विशेष महत्व देते हैं, इसलिए इनके prakaryavad को व्यक्तिक prakaryavad भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? व्यक्तिक prakaryavad भी कहा जाता है। आगे है कि इन्होंने आवश्यकताएं बताई है, जैविक आवश्यकताएं बताई है, और इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए संस्कृति व्यवस्था करती है, जिनको इन्होंने कहा है सांस्कृतिक प्रत्युत्तर, यानी पोषण। पोषण एक आवश्यकता है, भोजन, भोजन या पोषण मनुष्य की प्राथमिक या जैविक आवश्यकता है। तो इसके लिए संस्कृति क्या करती है, एक खाद्य आपूर्ति, पूरा एक सिस्टम बनाती है कि कौन किस प्रकार से भोजन करेगा, पूरा का पूरा एक आपूर्ति सिस्टम बनाती है संस्कृति, समाज। और जो पशु होते हैं उनमें ये सिस्टम नहीं होता है। खाद्य तो भोजन तो उनका पेट तो उनका भी बढ़ता है, भोजन तो उनको भी मिलता है, लेकिन वहां कोई सिस्टम नहीं होता है। अराजकता का सिस्टम होता है, जिसकी लाठी उसकी भैंस होती है। लेकिन जब संस्कृति आती है तो वो ऐसा सिस्टम नहीं करती है, वो ऐसी व्यवस्था करती है कि सबका पेट है वो भर सके। प्रजनन, प्रजनन दूसरी आवश्यकता है। मनुष्य को अपनी निरंतरता बनाए रखने के लिए प्रजनन की आवश्यकता होती है, मनुष्य क्या सभी को ही आवश्यकता होती है। तो इसके लिए इन्होंने परिवार और विवाह, संस्कृति परिवार और विवाह, विवाह के माध्यम से यौन संबंधों का नियमन किया जाता है, उससे प्रजनन होता है और उसका जो पालन पोषण है वो परिवार के द्वारा होता है।
हाँ, याद तो ये करने ही पड़ेंगे। आगे है सुरक्षा एवं संरक्षण। फिर क्या होता है, भोजन मिल जाता है, जनसंख्या वृद्धि स्टार्ट हो जाती है, तो फिर सुरक्षा की आवश्यकता पड़ती है। फिर क्या है, सुरक्षा की आवश्यकता पड़ती है। इसे आवास के जरिए संस्कृति है वो पूरा करती है। और फिर क्या होता है कि जब सुरक्षा मिल जाती है, जो भाग दौड़ हो जाता है, तब उसको क्या करता है, विश्राम चाहिए। क्या चाहिए? विश्राम चाहिए। ये अपने पे भी ले सकते हैं हम कि पोषण, प्रजनन ये सब कुछ मिल जाती है, फिर क्या करते हैं, विश्राम। जब सुरक्षा मिल जाती है ना, जैसे कोई नौकरी मिल जाती है, अभी आप नौकरी की तलाश में हैं तो आप ये सोचते हो कि अब तक तो विश्राम लेंगे ही नहीं जब तक ये नहीं हो जाता। जब सुरक्षा मिल जाती है, आर्थिक सुरक्षा मिल जाती है, फिर हम विश्राम की भी सोचते हैं। तो मनोरंजन के साधन विकसित करती है संस्कृति। गतिशीलता, एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाना, तो इसके लिए संचार की व्यवस्था होती है। आगे है वृद्धि, यानी निरंतर वो वृद्धि करता रहे, इसके लिए प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। स्वास्थ्य बना रहे, इसके लिए फिर स्वास्थ्य की आवश्यकता बनी रहती है। आगे पीछे नहीं कर सकते, इनको आप याद करना ही पड़ेगा एक सिस्टम से, क्योंकि पहली जो आवश्यकता है भोजन की है। कहते हैं ना अपने देश के अंदर कि खाली पेट भजन नहीं होते गोपाला, तो सबसे पहले आवश्यकता ये है। तो ये संस्तरण शब्द आया है यहाँ पे, क्या आया है? संस्तरण शब्द आया है। संस्तरण का मतलब उच्चता एवं निम्नता का क्रम। तो पूछा तो जाएगा कि पहली कौन सी है, दूसरी कौन सी है। आगे है, अब क्या होता है कि ये तो जैविक आवश्यकताएं थी, अब कहता है कि मनुष्य की सारी आवश्यकताएं वो जैविक या मनोवैज्ञानिक नहीं होती है, क्योंकि अब इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए संस्कृति भी, अब इन आवश्यकताओं को पूरा करने का दायित्व किनका है? संस्कृति का है। तो संस्कृति भी कुछ आवश्यकताओं को जन्म देती है, कुछ आवश्यकताएं उत्पन्न करती है ताकि इन आवश्यकताओं को पूरा किया जाए। तो इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए मनुष्य जो संस्कृति आवश्यकताएं उत्पन्न करती है उनको कहते हैं व्युत्पन्न आवश्यकताएं। कौन कौन सी होगी? सांस्कृतिक संसाधनों का पुनर्नवीनीकरण, अर्थव्यवस्था। अब आर्थिक जरूरतों को पूरा करने के लिए संस्कृति अर्थव्यवस्था बनाएगी। व्यवहारों को नियंत्रित करना जरूरी है, तभी तो इन सभी आवश्यकताओं को पूरा किया जा सकता है। इसके लिए सामाजिक नियंत्रण की आवश्यकता पड़ती है। मानव संसाधनों का पुनर्नवीनीकरण, शिक्षा की आवश्यकता पड़ती है कि मानव संसाधनों को वो नवीनीकृत करता रहे। और शक्ति का संगठन, यानी इनको संगठित संगठित करने के लिए शक्ति की आवश्यकता करनी पड़ती है। तो ये है राजनीतिक संगठन। तो ये जो चार है ये व्युत्पन्न आवश्यकताएं हैं, और जो सात थी वो प्राथमिक आवश्यकताएं थी।
आगे है, इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए प्रकृति के साथ साथ कृत्रिम पर्यावरण विकसित किया जाता है और इसे ही संस्कृति कहते हैं, इसे ही संस्कृति कहते हैं। आगे है, और इनको पूरा करने के लिए संगठित आवश्यकताओं को पूरा करना पड़ता है। सर इनके हम तो स्क्रीनशॉट भी नहीं ले सकते, ये तो हम पहले भी कह चुके हैं। आप जब हमारा कोर्स लेते हो तो जो जो चीज़ें हम वो पहले बता देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आपसे छिपा के चलते रहते हैं, इसीलिए वो सारा का सारा पहले चीज़ें हम बताते हैं। तो संगठित प्रयास है, इन प्रयासों को इनको कहते हैं संज्ञाओं की क्या दी संज्ञा दी है, संस्थाएं कहते हैं। इनको क्या कहते हैं, संस्थाएं कहते हैं। जैसे आर्थिक संस्थाएं, राजनीतिक संस्थाएं, धार्मिक संस्थाएं, तो ये सब संगठित प्रयासों की आवश्यकता पड़ती है। इससे mailinovaski ने क्या कहा है, संस्था कहा है। तो इसको कहते हैं प्रकार्यात्मक अपरिहार्यता भी। क्या कहते हैं, प्रकार्यात्मक अपरिहार्यता। अपरिहार्यता का मतलब होता है कि होगा ही होगा, उसका कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, ये तो अपरिहार्य है, ये तो बहुत ही जरूरी है। एमपी टेट की नहीं है, एमपी टेट तो हो चुका है। तो ये क्या है, अपरिहार्य का मतलब होता है कि ये तो जरूरी है। तो mailinovaski कहते हैं कि क्या कहते हैं कि संस्कृति के जितने भी अंग है ना, वो सारे के सारे क्या होते हैं, अपरिहार्य होते हैं, उनमें कुछ भी बेकार नहीं होता है और उसका स्थान कोई दूसरा ले भी नहीं सकता। तो इसे प्रकार्यात्मक अपरिहार्यता कहते हैं। ये सिद्धांत भी mailinovaski ने दिया है। मर्टन ने इसको नकारा है। उन्होंने कहा है कि प्रकार्यात्मक विकल्प होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे आज मैंने ये शर्ट पहन रखा है, तो ये संस्कृति में मेरे पास ऑप्शन है, सांस्कृतिक विकल्प है कि हाँ पीडीएफ मिलेगी कोर्स के अंदर। तो ये शर्ट है, मेरे पास ऑप्शन है यहाँ पे कि मैं चाहे तो यहाँ कुर्ता पहन सकता हूँ, शर्ट पहन सकता हूँ या फिर टी शर्ट पहन सकता हूँ। तो ये मेरे पास ऑप्शन है। तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं प्रकार्यात्मक विकल्प का है मर्टन ने। जैसे महिलाएं हैं, महिलाएं साड़ी पहन सकती है, सूट पहन सकती है या उनका कोई और पहनावा है वो पहन सकती है। लेकिन mailinovaski क्या कहते हैं कि नहीं, कोई प्रकार्यात्मक विकल्प नहीं होते, प्रकार्यात्मक अपरिहार्यता होती है, जो ऑप्शन मिला है उसे ही स्वीकार करना पड़ेगा। तो इसका एक कारण ये हो सकता है कि जो mailinovaski ने किनका अध्ययन किया था, mailinovaski ने आदिम समाजों का अध्ययन किया था। किनका अध्ययन किया था? आदिम समाजों का अध्ययन किया था। उनमें ज्यादा ऑप्शन नहीं होते हैं। आज से अगर सौ साल पहले हम अपने लोगों की बात करें अपने जो दादा दादी थी उनके भी कोई पास ऑप्शन नहीं था। और जो आधुनिक, जैसे जैसे हम आधुनिकता की ओर बढ़ते जा रहे हैं, आधुनिक समाज में अनेक विकल्प बढ़ते जा रहे हैं, अनेक विकल्प बढ़ते जा रहे हैं। तो इसलिए mailinovaski प्रकार्यात्मक अपरिहार्यता की बात करते हैं और मर्टन प्रकार्यात्मक विकल्प या प्रकार्यात्मक समकक्ष। समकक्ष का मतलब होता है कि उसकी तुलना में दूसरा ऑप्शन होना, उसकी तुलना में दूसरा ऑप्शन होना। तो ये mailinovaski का prakaryavad था, समझ गए होंगे आप अच्छी तरह से। mailinovaski कहते हैं कि संस्कृति के सभी अंग व्यवस्था को बनाए रखने में योगदान देते हैं, उनका कोई विकल्प नहीं होता है और ऐसा कुछ नहीं होता कि कोई अंग योगदान ना दे, उनके आवश्यकता ही आवश्यकता होती है। अब क्या है कि prakaryavad में बहुत सारे थिंकर्स हैं, पार्सन्स, मर्टन, दुर्खिम, स्पेंसर, इन सब पे मैं क्लास लगा चुका हूं। तो मर्टन, आज mailinovaski पे हम विशेष ध्यान दे रहे हैं। तो mailinovaski ने कई पुस्तकें लिखी, एक पुस्तक की तो हम चर्चा कर चुके हैं, the scientific study of culture है जो। आगे है the family among the Australian Aborigines 1913 के अंदर, Argonauts of the Western Pacific 1922 में, crime and custom in savage society 1926 यानी अपराध और प्रथा, आदिम समाज में अपराध और प्रथा, the sex life of the savage यानी आदिम लोगों की सेक्स लाइफ में, sex and repression in savage society. आगे है coral gardens, coral gardens, coral बागान हिंदी में, एंड their magic और उसके जादू 1935 में, फ्रीडम एंड सिविलाइजेशन 1944 में, the dynamics of cultural change 1945 में, the diary in the strict sense of the terms 1967 के अंदर। ये इनकी निजी डायरी थी जो उन्होंने बाद में मृत्युपरांत इनकी प्रकाशित हुई थी। तो ये mailinovaski की प्रमुख पुस्तकें थी। इनका जो विनियम सिद्धांत है, कुल्ला जो सिद्धांत है, वो हम विनियमवादी जो सिद्धांत है उनमें चर्चा करेंगे। और रेडफील्ड ब्राउन को हम संरचनात्मक, यानी अगला वीडियो है वो हमारा संरचनात्मक पे आएगा, उस पे चर्चा करेंगे। बस थोड़ी सी चर्चा मैं यहाँ पे कर रहा हूं। किसी सामाजिक तत्व का प्रकार है, थोड़ा सा अंतर है इसमें। रेडफील्ड ब्राउन ने जो, क्लिफ ब्राउन ने जो प्रकार्यवादी सिद्धांत दिया उसमें थोड़ा सा अंतर है। इन्होंने क्या की, मेन बात की है, सामाजिक व्यवस्था की क्रियाशीलता की बात की है। इन्होंने अपना सिद्धांत है वो structure and function in primitive society.
Structure and function in primitive society, ये दुर्खिम से इनका सिद्धांत है, वो प्रभावित रहा है। इन्होंने अंडमान आइलैंड्स यानी अंडमान द्वीप समूह है, उनकी जनजातियों का अध्ययन किया है। ये कहते हैं कि व्यवस्था के सभी अंग मिलजुल कर कार्य करते हैं, तो ये प्रकार्यवाद हो गया। इसे प्रकार्यात्मक एकता कहते हैं। इसको रेडफील्ड रेडक्लिफ ब्राउन ने प्रकार्यात्मक एकता कहा है। इन्होंने ये जो अवधारणा है प्रकार्यवाद की वो जीव विज्ञान से ग्रहण की है। तो ये थोड़ा सा अंतर करते हैं मेलिनोवास्की के साथ। मेलिनोवास्की के साथ ये क्या करते हैं, ब्राउन है वो व्यक्ति के अस्तित्व की बजाय, व्यक्ति के अस्तित्व की बजाय समाज के अस्तित्व पर विशेष ध्यान देते हैं। जैसे कि रेडफील्ड सॉरी इमाइल दुर्खिम ने दिया था। इमाइल दुर्खिम ने क्या व्यक्ति को बहुत कम महत्व दिया, समाज को ज्यादा महत्व दिया। इसी प्रकार से रेडक्लिफ ब्राउन भी व्यक्ति की बजाय समाज को ज्यादा महत्व देते हैं। लेकिन रेडक्लिफ ब्राउन की आलोचना है वो मर्टन करते हैं। वो कहते हैं कि एक बात है वो किसी एक के लिए प्रकार्यात्मक हो सकती है, एक के लिए प्रकार्यात्मक हो सकती है, लेकिन दूसरे के लिए वो दुष्प्रकार्यात्मक भी हो सकती है। यानी एक कार्य है वो एक के लिए अच्छा हो सकता है लेकिन वो दूसरे के लिए, जैसे कि पूंजीपति इस प्रकार के प्रकार्यवाद की आलोचना करते हैं, सॉरी संघर्षवादी विचारक है वो प्रकार्यवाद की आलोचना करते हैं। देखो प्रकार्यवाद का मतलब ही एकता है, लेकिन थोड़ा थोड़ा डिफरेंट है, इसलिए मैंने यहाँ बताया है। तो वो क्या, संघर्षवादी क्या कहते हैं कि पूंजीवादी व्यवस्था है वो श्रमिकों को कम पैसा देकर उनका शोषण करती है, तो ये पूंजीपतियों के लिए तो प्रकार्यात्मक होगी, लेकिन जो श्रमिक है उनके लिए दुष्प्रकार्यात्मक है, ऐसा मर्टन कहते हैं। और इसी प्रकार की एक धारणा और है, U function and D function, U function and D function, Marion J Lowy जो प्रकार प्रकार्य और दुष्प्रकार्य की चर्चा करते हैं। तो ये ब्राउन का है, बाकी ब्राउन को हम डिटेल में अगली क्लास में संरचनावाद में पढ़ेंगे। तो ये आज की हमारी क्लास थी, अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट के माध्यम से आप बता सकते हैं। और जिनको पेड कोर्स चाहिए उनके लिए हम कोर्स के अंत के अंदर 25% की छूट देते हैं, 25% की छूट देते हैं, तो वहाँ से जाके आप कोर्सेज ले सकते हैं। उसमें टेस्ट सीरीज, पीडीएफ और क्लासेज होती है, ज़्यादातर रिकॉर्डेड क्लासें होती है, कम होती है वो लाइव क्लास है वो कम होती है, पर लेकिन पूरा का पूरा सिलेबस उसके अंदर कवर रहता है। टेस्ट सीरीज भी हम अभी प्रॉपर रूप से स्टार्ट करने वाले हैं, एक दो दिन के अंदर स्टार्ट कर देंगे। तो आपने इतने प्रेम से सुना, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।